Hello Friends, मैं हूं ममता और आज मैं आपको बताऊंगी कि इस होली पर हम खस्ता गुंजिया कैसे बनाएं। हलवाई से भी अच्छी गुंजिया हम अपने घर में ही बना के तैयार करेंगे और बिल्कुल आसान तरीके से मैं आपको आज बनाना बताऊंगी। तो चलिए देर किस बात की, बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ले लेंगे हम मैदा। ये मैंने 300 ग्राम मैदा एक बर्तन में डाल दी है और इसमें मैंने ये डाल दिया एक चुटकी नमक। नमक डालने से क्या होता है कि किसी भी मीठे का स्वाद और अच्छा आता है। अब मैं डाल दूँगी इसमें ये 100 ग्राम घी। मैंने 300 ग्राम मैदा लिया था, उसमें मैंने ये 100 ग्राम घी डाला है। 300 ग्राम में 100 ग्राम घी बिल्कुल सही रहता है, इसका मोयन बिल्कुल अच्छा रहेगा इतना। इससे ना हम ज़्यादा डालेंगे और ना ही कम। और बिल्कुल अच्छे से हम इस मैदा में इस घी को मिला लेंगे। घी और मैदा अच्छे से मिलना चाहिए। इस तरह से इसे मसल मसल के हम अच्छे से मिला लेंगे मैदा और घी को। और जब अच्छे से हमारी मैदा और घी मिल जाए तब हम एक मुट्ठी बांध कर देखेंगे मैदा की। ये देखिए इस तरह से आप देख सकते हैं कि जैसे लड्डू बनता ना, इस तरह से हो गई। और इसी तरह की हमें ये मैदा चाहिए होता है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा-थोड़ा पानी और इसको हम जैसे आटा लगाते हैं इस तरह से गूँथ लेंगे। हम थोड़ा-थोड़ा ही पानी करके इसमें डालेंगे, एक साथ हमें पानी नहीं डालना है। और रोटी का जैसे हम आटा लगाते हैं उससे हमें इसको कड़ा लगाना है थोड़ा सा, क्योंकि जब हम आटे को थोड़ी देर रखेंगे इस मैदा के डो को तो ये बाद में थोड़ा सा हल्का ढीला हो जाता है। तो इसीलिए हमेशा ध्यान रखें कि जो हम गुंजिया का ये मैदा लगाते हैं इसको थोड़ा सा टाइट ही लगाते हैं। आप देख सकते हैं अभी ये थोड़ा सा टाइट है, बट हम इसको जब 20 मिनट के लिए रखेंगे तो ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अब हम इसको ढक के 20 मिनट के लिए रख देंगे। और गुंजिया में भरने के लिए हम ये अपना खोया तैयार कर लेते हैं। ये देखिए मैंने इसमें ये एक कटोरी नारियल ले लिया। ये सूखा नारियल जो होता है उसको मैंने घिस लिया था। और ये मैंने खरबूजे के बीज लिए हैं, इनको भी मैंने हल्का सा घी में सेक लिया था पहले ही। थोड़ा सा डाल दूँगी मैं इसमें ये बादाम। ये थोड़े से मैंने काजू काट लिए थे। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी मर्ज़ी से कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ी सी एक किशमिश डाल देंगे इसमें। ये मैंने इलायची पाउडर को, इलायची को थोड़ा सा कूट लिया था दरदरा, ये इसमें मैंने इसमें डाल दिया है। और ये मैंने इसमें 200 ग्राम मावा लिया है। ये घर का मावा है इसलिए मैंने इसको भूना नहीं है। अगर आप मार्केट वाला मावा लाते हैं तो पहले इसको अच्छे से थोड़ा सा पहले भून लें। अब हम इसमें डाल देंगे। घर के बने मावे को भूनने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप मार्केट से लाते हैं तो उसको भून कर ही डालें, इस बात का आप ध्यान रखें।
ये मैंने डेढ़ सौ ग्राम बूरा लिया है। इसकी जगह, बूरे की जगह पर आप पिसी हुई चीनी भी ले सकते हैं, जो आपके पास हो वो इसमें आप डाल दें। और इन सब चीज़ों को हमें अच्छे से अब मिलाना है। ये मैंने दो चम्मच ली है सूजी, ये सिर्फ दो चम्मच ही हमें इसमें डालना है। सूजी को भी मैंने हल्का से पहले भून लिया था। सूजी डालने से इसका स्वाद और भी अच्छा आता है, तो इसलिए मैंने इसमें दो चम्मच सूजी भी डाल दी है। और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से अब मिला लेंगे। ये मैंने सब मिला लिया और ये देखिए हमारा गुंजिया में भरने के लिए मसाला एकदम तैयार है। आज मैं चाशनी वाली गुंजिया बना रही हूँ, तो उसके लिए हम पहले चाशनी तैयार करके रख लेंगे। तो चाशनी बनाने के लिए मैंने एक ही बड़ी कटोरी में लगभग 300 ग्राम ये चीनी है, मैंने इसमें ये डाल दी है। और जितनी चीनी मैंने ली है उतना ही मैं इसमें पानी डाल दूँगी। मैंने एक कटोरी चीनी ली थी, ग्राम में नापे तो 300 ग्राम थी, और मैंने एक कटोरी भर के इसमें पानी डाल दिया है। अब हम चाशनी को बनने देते हैं। हमें इसमें कोई तार की चाशनी नहीं चाहिए, बस जैसे शहद चिपचिपा होता है इस तरह से ही हमें ये चाशनी बनानी है। तो जैसे ही हमारी चीनी घुल जाएगी उससे बस दो तीन मिनट तक और पकाना है। ये देखिए चीनी हमारी अच्छे से घुल चुकी है, अच्छे से इसमें चाशनी में उबाल आ रहा है। अब बस हम इसे दो तीन मिनट और पकाएंगे। अब आप देख सकते हैं हमारी चाशनी लगभग तैयार है। मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखने में अभी पतली लग रही है, पर जब ये थोड़ी ठंडी होगी तो अच्छे से गाढ़ी हो जाएगी। और आप देख सकते हैं इसमें कोई तार नहीं बना है, बस जैसे शहद चिपचिपा होता है इस तरह से ही थोड़ी सी ये गाढ़ी है। अब हम गैस को कर देंगे बंद और अपना देखते हैं मैदा एकदम तैयार हुई है हमारी। आप देख सकते हैं पहले से मैदा थोड़ी सी ढीली हो चुकी है, ये पहले बहुत टाइट थी, तो इसलिए हमेशा गुंजिया के, गुंजिया के लिए आटा जो हम मैदा लगाते हैं उसको थोड़ा पहले टाइट ही लगाना चाहिए। और ये बिल्कुल एकदम अच्छे से तैयार है। अब मैं इसकी ये छोटी-छोटी लोइयाँ तोड़ लूँगी। आप जितनी बड़ी गुंजिया बनाना चाहते हैं उसी, उसी हिसाब से आप इसकी लोइयाँ तोड़ लें। इस तरह से मैं इनको गोल गोल करके हम ये सारी लोइयाँ बना लेंगे। ये देखिए इतनी बड़ी।
और मैंने ये सारी लोइयाँ एक साथ बना के रख ली हैं। अब हम इनकी पूड़ियाँ बेलेंगे, इसलिए मैंने ये चकले पे ये एक लोई रख ली। अब इसको धीरे से हल्के हाथ से हमें बेलते हुए, जैसे हम पूड़ियाँ बनाते हैं इतने साइज़ के हमें इसको बेलना है। ज़्यादा पतला भी नहीं रखना और ज़्यादा मोटा भी इसको नहीं रखेंगे हम। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से हम इसको रखेंगे। ये देखिए, इतनी पतली हमें ये अपनी लोई चाहिए। हमने इसकी पूड़ी बना ली है जो हमने ये लोई रखी थी। और अभी मैं इसको एक साइड रख दूँगी और मैं दूसरी बेल के आपको दिखाती हूँ। इस टाइम पे अगर आपकी ये मैदा पतली होगी तो ये पूरियाँ अच्छे से नहीं बनेंगी और इस पे चकले पे चिपकेंगी। तो इसलिए हमेशा मैदा लगाते हैं आप ध्यान रखें कि इसको शुरू में ही ज़्यादा पतला हमें नहीं लगाना है। और इस तरह से मैं ये सारी अपनी ये पूरियाँ सी बना के रख लेंगे। जितने मैं ये अपनी लोइयाँ बना के तैयार करें इतने मैंने ये घी गर्म होने के लिए रख दिया है। मैं ये देसी घी में बना रही हूँ, आप चाहे तो इसकी जगह पर रिफाइंड भी ले सकते हैं। ये देखिए, मैंने इकट्ठे ही सारी पूरियाँ बना के रख ली थी। अब हम इनको भर के तैयार करेंगे। पहले एक इस तरह से हथेली पे रख लेंगे ये, और इसके चारों तरफ हमें पानी लगाना है हल्के हल्के हाथ से इस तरह से। इस तरह से हम अगर पानी लगाते हैं तो जब हम इनको कढ़ाई में डालेंगे घी में तो ये फटेंगी नहीं, इसलिए हल्का सा आप चारों तरफ पानी लगा लें। और एक चम्मच भर के इसमें जो हमने ये तैयार किया अपना मिश्रण वो भर दें और इस तरह से दोनों कोनों को मिलाते हुए हमें ये बंद करनी है। मैं ये हाथ से बना रही हूँ, आप चाहें तो इनको सांचे से भी बना सकते हैं। ये देखिए, मैंने इस तरह से ये बंद कर ली। अब इस तरह से फिर से हम इसके किनारे पे ये पानी लगाएंगे हल्का सा, क्योंकि मैं इनमें ये एक डिज़ाइन बनाऊंगी। ये देखिए, इस तरह से इस कोने को मोड़ते हुए उठाते हुए इस तरह से हम इसको मोड़ लेंगे। इससे क्या होता है कि अगर हमारी गुंजिया घी में खुलेगी नहीं और इसके कान किनारे ना अच्छे से मजबूत हो जाते हैं। ये देखिए कितना अच्छे से ये मैंने इसमें डिज़ाइन बना दिया। आप चाहें तो इसको इस तरह से बंद करके प्लेन भी बना सकते हैं या सांचे से भी बना सकते हैं, जैसे आपका मन करे। पर पानी लगाने का ध्यान आप ज़रूर रखें। इस तरह से हल्का सा पानी चारों तरफ किनारों पे हमें लगाना है।
ये देखिए, इस तरह से बंद करते हुए मैं एक साथ में कई सारी गुंजिया बना के पहले रख लूँगी। और गुंजिया बना के हम चार पाँच मिनट के लिए इनको किसी कपड़े से ढक के रख देंगे। उसके बाद में ही हम इनको तलेंगे। एकदम से हम इनको नहीं तलते हैं, पहले थोड़ी देर के लिए हमें इन्हें रखना होता है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से कितनी जल्दी ये इनका डिज़ाइन भी बन जाता है और देखने में कितनी सुंदर लग रही है। तो आप सोचिए खाने में कितनी अच्छी लगेगी। और आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से ये चार पांच बना लिए हैं। इधर हमारा ये घी भी गर्म हो चुका है। मैंने पहले थोड़ी सी मैदा डाल के देखा इसमें कि ज़्यादा गर्म तो नहीं है। अगर हमारा घी ज़्यादा गर्म होगा और हम उसमें गुंजिया डाल देंगे तो गुंजिया ऐसे लगेंगी कि सिक गई है, पर अंदर से वो कच्ची रह जाएंगी। इसलिए हम पहले चेक कर लें कि घी कितना गर्म है। और एक कर करके इसे हम धीरे से सारी गुंजिया इसमें डाल देंगे। और आंच को हम एकदम मीडियम फ्लेम पर ही रखेंगे। होली पे गुंजिया हम हमारे घर में यहाँ पे भी सब भी बनाते हैं और आप भी बनाते होंगे, तो आप ज़रूर बनाएं ये वीडियो देख के। और आपने कैसी बनाई, आपके घर पे सबको कैसी लगी खाने में, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। ये मैंने सारी गुंजिया इस घी में डाल दी। और ये देखिए, जब हल्की सी एक साइड से सिक जाए तो इस तरह से आप पलट लें इनको। गैस की आंच को हम मीडियम फ्लेम पर ही रखेंगे इस टाइम। ये देखिए जल्दी से पलटती नहीं है। और मैंने दोनों तरफ से अच्छे से इनको सेक लिया था और आप देख सकते हैं इनका कलर कितना अच्छा आया है। अब हम इनको निकाल लेंगे एक प्लेट में। आप चाहे तो इनको ऐसे भी खा सकते हैं, पर हम ये चाशनी वाली बना रहे हैं तो चाशनी में हम इनको डाल देंगे। अभी एक दो मिनट इनको प्लेट में रखेंगे, उसके बाद में चाशनी में डाल देंगे। और देखिए कितना बढ़िया कलर आया, कितनी अच्छी लग रही है देखने में ये। इस होली पर ज़रूर बनाएं आप ये। और ये देखिए हमारी चाशनी भी अच्छे से ठंडी हो चुकी है। हमें ज़्यादा गर्म चाशनी नहीं चाहिए। और जो हमने गुंजिया बनाई है इनको हम इसमें डाल देंगे।
आपको कैसी वाली गुंजिया अच्छी लगती हैं, चाशनी वाली या बिना चाशनी वाली, आप मुझे ज़रूर बताएं। और आपने कैसी बनाई। अगर आपको मेरी बनी हुई वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर करना ना भूलें। हम इस चाशनी में इनको ज़्यादा देर नहीं रखना, बस एक दो मिनट रखते ही हम इनको इसमें से निकाल लेंगे। पहले एक छलनी में निकालेंगे जिससे इसकी सारी चाशनी अच्छे से निकल जाए। इस तरह से हम सारी निकाल लेंगे ये। और ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी ये गुंजिया बनके तैयार हुई हैं। ये देखिए मैंने ये सारी निकाली और एक्स्ट्रा चाशनी जो भी है वो इसमें सब निकल जाएगी। कितनी बढ़िया हमारी गुंजिया लग रही है ये। इसी तरह से जो बाकी बचा हुआ वो भी मैं सब बना लूँगी। अब हम निकाल लेंगे इनको एक प्लेट में, क्योंकि इनमें जो एक्स्ट्रा चाशनी थी सो वो सब निकल चुकी है। और आप देख के ही बता सकते हैं कि कितनी बढ़िया हमारी ये गुंजिया बनी है, एकदम खस्ता गुंजिया बनी है ये। मार्केट से भी अच्छी हमारी ये गुंजिया बनी है ये। तो इस होली पर आप ज़रूर बनाएं और सबको खिलाएं। ये देखिए कितनी सुंदर और देखने में लग रही है गुंजिया। तो आपने कैसे बनाई, सबको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना। और मैं आपको अभी एक तोड़ के दिखाती हूँ गुंजिया। ये देखिए कितनी बढ़िया, एकदम अंदर तक चाशनी गई है इसमें। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी, सबको खिलाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so.